Hello everyone, welcome to the Zorawar classes. मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका ज़ोरावर क्लासेस पर। और आज से हम कुछ चेंज करने जा रहे हैं, मतलब अब आपकी जो ये क्वेश्चन सीरीज़ होगी मिक्स क्वेश्चंस की होगी, टॉपिक वाइज नहीं होगी, क्योंकि ऑलमोस्ट टॉपिक्स तो कवर हो गए हैं, लेकिन थोड़ा सेलेक्टिव क्वेश्चन ढूँढने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है और थोड़ी सी मतलब टाइम कंज्यूमिंग बहुत ज़्यादा हो रहा था और मतलब काफ़ी क्वेश्चंस मैं कवर करा चुकी हूँ टॉपिक वाइज आपको। तो I thought कि अब हमें मिक्स क्वेश्चन लेने चाहिए, है ना। सारे टॉपिक्स उसके अंदर ही होंगे, जो भी होंगे, कुछ एक्स्ट्रा भी हो सकते हैं जो आपके मतलब किसी और एग्जाम से रिलेटेड भी हों, लेकिन ये है कि आपको पेडागॉजी और साइकोलॉजी के सारे टॉपिक्स मिक्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये एक चेंज आया है। और एक नंबर नोट कर लीजिए जो बच्चे नए जुड़े हैं ज़ोरावर क्लासेस से, eight six three eight double zero double eight three two, ठीक है। This is the WhatsApp number of Zorawar classes. अगर आप अपना नाम लिखकर यहाँ पर मैसेज करेंगे तो आपको ग्रुप्स में ऐड कर लिया जाएगा बाय अंकित सर। ओके, तो चलिए बिना देरी के आज के अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है असेसमेंट इज पर्पसफुल, यानी कि असेसमेंट जो होता है जिसको हम आंकलन भी बोलते हैं, ठीक है, आंकलन ज़्यादा परफेक्ट वर्ड होता है, ठीक है, मूल्यांकन या आकलन उद्देश्यपूर्ण है अगर, अगर क्या होगा, यह छात्र के बीच भय और तनाव उत्पन्न करता है। That means in it induces fear and stress among the students. It serve as a feedback for the students as well as teachers, मतलब टीचर्स को भी फीडबैक प्रोवाइड करता है और स्टूडेंट्स को भी फीडबैक प्रोवाइड करता है। या फिर it is done only at the once at the end of the year, या फिर इसको सिर्फ हम at the end of of the year के कंडक्ट कराते हैं, या फिर कंपैरेटिव इवैल्यूएशंस किए जाते हैं बच्चों को, बच्चों की अचीवमेंट में थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करने के लिए, ठीक है। तो बताइए फटाफट इसका आंसर क्या होगा। देखिए जिसका करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह छात्रों के साथ साथ शिक्षकों के लिए भी एक प्रतिक्रिया के रूप में कार्य करता है। That means कि इसमें एक फीडबैक मिलता है स्टूडेंट्स को और स्टूडेंट्स को साथ ही साथ टीचर्स को भी कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कितना सही से जा रहा है, ये टीचर्स को फीडबैक मिल जाता है और बच्चे को तो अपने काम के बारे में फीडबैक मिल ही जाता है through assessment. Okay, next question देखते हैं। एनसीएफ 2005 के according the role of teacher has to be. भाई एनसीएफ कहता है कि टीचर का क्या रोल होना चाहिए, यानी कि शिक्षक की भूमिका क्या होनी चाहिए, ये आपको बतानी है, ठीक है। तो इंग्लिश, अगर हिंदी वर्जन में कोई भी डिस्पैरिटीज होती हैं तो आप इंग्लिश वर्जन को करेक्ट माने, टाइपिंग में एरर हो सकता है। ओके, अथॉरिटेटिव, डिक्टेटोरियल या फिर परमिसिव या फिर फैसिलिटेटिव, ये बताना है। अथॉरिटेटिव तो मतलब होता है आधिकारिक, डिक्टेटोरियल मतलब जो तानाशाह बन जाए, तो हम कहेंगे कि ये तो हम कहेंगे इन ट्रेडिशनल अप्रोच नहीं कहती, ट्रेडिशनल अप्रोच इनको मानती थी लेकिन हम नहीं मानते इनको, है ना। अब जो एनसीएफ है वो आपकी मॉडर्न अप्रोच है एक तरह से, चाइल्ड सेंटर्ड पेडागोजी की बात करता है। तो नेक्स्ट है परमिसिव और फैसिलिटेटिव। तो परमिसिव होता है जिसमें आप बहुत ज्यादा ढील छोड़ देते हैं, बिल्कुल खुला छोड़ देते हैं बच्चों को, है ना। इसमें मतलब आपको आपकी कोई कंट्रोल ही नहीं होता एक तरह से, है ना। आप जो कर रहे हैं करते रहिए, ठीक है, आपने ढील दी कोई बात नहीं बेटा, हर चीज में, है ना। और फैसिलिटेटिव मतलब कि आप फैसिलिटेट करेंगे लर्निंग को, आप as a facilitator role play करेंगे, आप बच्चों को गाइड करेंगे, उस डायरेक्शन में लेके जाएंगे जहां उनको अपना टारगेट अचीव हो जाएगा, ठीक है। तो option number D is the correct option. NCF में स्पेशल एक वर्ड यूज हुआ है फैसिलिटेटर।
for teacher, मतलब टीचर का रोल जो है एक फैसिलिटेटर का है। I think it is clear to all of you. Next है researchers suggest that in a diverse classroom, researchers कहते हैं कि जो डाइवर्स क्लासरूम होता है जिसमें डाइवर्सिटी होती है यानी कि विविधता होती है, एक टीचर की एक्सपेक्टेशन अपने स्टूडेंट से क्या रहती है उनकी लर्निंग को लेकर, ठीक है, तो ये बताना है। या फिर teachers expectation from her students, मतलब बच-, जो टीचर एक्सपेक्ट करता है बच्चों से उसका लर्निंग पर क्या प्रभाव पड़ता है, सॉरी क्वेश्चन ये है। ओके, तो बताइए फटाफट। सिग्निफिकेंट इंपैक्ट होता है, बहुत बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है अगर टीचर एक्सपेक्टेशन रखता है बच्चों से। Are the sole determinant of, या फिर एकमात्र निर्धारक है उनकी लर्निंग का, या फिर should not be correlated with, या फिर इसके साथ कोई सहसंबंध होना ही नहीं चाहिए इसका, या फिर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, कि जब टीचर अपने बच्चों से कुछ एक्सपेक्ट करता है तो उसका लर्निंग पर इंपैक्ट पड़ता है। एक होता है हाई एक्सपेक्टेशंस, एक होता है लो एक्सपेक्टेशंस, तो दोनों ही थोड़ी सी नुकसानदायक होती हैं। ज़्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस भी आपको नहीं रखनी चाहिए क्योंकि इससे बच्चा थोड़ा प्रेशर में आ जाता है, और बिल्कुल लो रखेंगे तो भी काम नहीं चलेगा। मतलब ऑन एन एवरेज लेकर चलिए कि आपको ऐसी एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए जो थोड़ी सी फ्लेक्सिबल हो, थोड़ी स्ट्रिक्ट या रिजिड ना दिखाई दे। ओके, लेकिन इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है बच्चे की लर्निंग पर। तो option number A is the correct option. Next देख लेते हैं, inclusion of children with special needs, मतलब जो इंक्लूजन किया जाता है एक अनरियलिस्टिक गोल है, डेट्रीमेंटल है टू चिल्ड्रन विदाउट डिसेबिलिटीज, मतलब विकलांग बच्चों के लिए it's with आएगा, ठीक है, ये विदाउट नहीं है, विद है, मतलब बहुत ही हानिकारक हो सकता है। Will increase a burden, या फिर स्कूल्स पर इसका कोई बर्डन बढ़ जाता है, बोझ बढ़ जाता है, या फिर इसमें एटीट्यूड का चेंज चाहिए, कंटेंट का चेंज चाहिए और अप्रोच का चेंज चाहिए टीचिंग में, ठीक है। तो इंक्लूसिव एजुकेशन के पहले भी मैंने आपको काफी क्वेश्चंस कराए हैं, तो option number D is the correct option. भाई यहाँ पे एटीट्यूड में चेंज आना चाहिए, कंटेंट में चेंज आना चाहिए और आपकी जो अप्रोच है बच्चों को पढ़ाने की उसमें भी चेंज आना चाहिए, तभी हम कह सकते हैं कि वो इंक्लूसिव क्लास एक सक्सेसफुल क्लास होगी। नेक्स्ट है, how can a teacher encourages her students to be intrinsically motivated towards learning for the sake of learning. भाई एक शिक्षक अपने छात्रों को सीखने के लिए आंतरिक रूप से प्रेरणा कैसे दे सकता है, यानी कि दो तरह का मोटिवेशन होता है, एक्सट्रिंसिक और एक होता है इंट्रिंसिक। तो आंतरिक रूप से प्रेरणा कैसे दी जा सकती है ये हमें बताना है। By inducing anxiety and fear, मतलब उसके अंदर चिंता और भय को प्रेरित करके, उसको कॉम्पिटिटिव टेस्ट देकर, प्रतिस्पर्धी, जो प्रतिस्पर्धी जो परीक्षण होते हैं उनको देकर, या फिर उनको सपोर्ट करके इन सेटिंग इंडिविजुअल गोल्स और उनकी मास्टरी पर ध्यान देकर, या फिर by offering tangible reward such as trophies, या फिर आप ऑफर कीजिए कुछ ट्रॉफीज जैसे मूर्त पुरस्कार दे सकते हैं बच्चों को इंट्रिंसिकली मोटिवेट करने के लिए, ठीक है। देखो इंट्रिंसिकली मोटिवेशन, मोटिवेशन में क्या होता है कि इसमें आप बच्चे को अंदर से मोटिवेट करना है, मतलब उसके अंदर से आना चाहिए कि हाँ मुझे ये चीज़ करनी है। जैसे आप लोगों के अंदर आया हुआ है ना कि हाँ भाई हमको केवीएस क्लियर करना है ना, क्योंकि भाई अगर आप सिर्फ बाहरी चीज़ों को देखकर आप मोटिवेट होंगे तो काम नहीं चलेगा, वो मोटिवेशन आपका एक, एक महीने रहेगा, दो महीने रहेगा, उसके बाद वो धीरे धीरे लो हो जाएगा। लेकिन अगर आप इंट्रिंसिकली मोटिवेशन है कि हाँ भाई मेरे को करना है, क्योंकि मेरे को खुद को प्रूफ करना है, मुझे कुछ करके दिखाना है, तो मुझे केवीएस में टीचर लगना ही लगना है, तो that is intrinsically motivation, ठीक है, इंट्रिंसिक मोटिवेशन जिसको हम बोलेंगे।
तो इसमें हम ऑप्शन नंबर सी को सही मानेंगे कि उनको सपोर्ट करके कि वो इंडिविजुअल गोल सेट करें, अपने गोल सेट करें और उन पर मास्टरी भी करें। अगर ये नहीं करेंगे तो फिर फायदा नहीं है, फिर वो बाहर के रिवॉर्ड आप कितने भी दे लीजिए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। नेक्स्ट है which of the following is a sensitive period pertaining to language development. There is a sensitive period in language period, sensitive period in language development. पहले ये बोला जाता था कि क्रिटिकल पीरियड होता है, है ना, अगर इस पीरियड के बाद, इसकी पीरियड में अगर आपको लैंग्वेज सीखनी है तो ठीक है, अदरवाइज इसके बाद तो आप लैंग्वेज सीख ही नहीं सकते, ये माना जाता था पहले जब लैंग्वेज अप्रोचेस की बात होती थी। लेकिन इसको थोड़ा सा चेंज किया गया, सेंसिटिव पीरियड इसके जगह पे यूज किया जाने लगा। कारण ये था कि क्रिटिकल पीरियड जो है वो कामयाब नहीं था, इसकी थ्योरीज जो है थोड़ी सी फीकी पड़ रही थी जब प्रैक्टिकल रिजल्ट सामने आए। मतलब कुछ बच्चों को कुछ ऐसा भी पाया गया कई कल्चर्स में कि बच्चे जिनको अलग रखा जाता है फिर भी वो लैंग्वेज कुछ ना कुछ सीख जाते हैं और उसके बाद भी वो लैंग्वेज सीखते हैं। सपोज कुछ ऐसी कुछ कहानियां भी हैं इससे रिलेटेड कि भाई बच्चों को ऐसा हुआ था कहीं कई जगह पर कि बच्चों को जो है कई सालों तक एक कमरे में बंद रखा या जो भी है, ठीक है, लेकिन उसके बाद जब मतलब वो उनका पीरियड चला गया, जब उनको लैंग्वेज सीखनी थी उसको हम क्रिटिकल पीरियड बोलते थे, लेकिन उसके बाद भी वो लैंग्वेज सीख पाए। मतलब बाद में फिर से जब उनको फेमिलियर किया गया लोगों के साथ, वो लोगों के साथ संपर्क में आए तो देखा कि उनमें लैंग्वेज डेवलपमेंट हो गई। तो हम ये नहीं कह सकते कि क्रिटिकल पीरियड होता है। हाँ, एक सेंसिटिव पीरियड की हम बात कर सकते हैं कि इस स्टेज पे जो है लैंग्वेज डेवलपमेंट काफी अच्छा होता है और इसके बाद थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो ये कह सकते हैं ये कब होता है, तो ये होता है अर्ली चाइल्डहुड पीरियड, जो प्रारंभिक बचपन होता है उसमें लैंग्वेज डेवलपमेंट जो है वो पीक पर होता है। और अगर इस स्टेज पर जो है बच्चे को थोड़ा सा लैंग्वेज एनरिच एनवायरनमेंट से दूर रखा जाता है, सपोज उन्हें एक कमरे में बंद कर दिया जाता है, एक अंधेरे कमरे में या किसी भी कमरे में बंद कर दिया जाता है लोगों से दूर, है ना, तो मतलब उसके बाद उनके लिए चीजें थोड़ी मुश्किल हो सकती है। तो this is called the sensitive period, but critical नहीं कहेंगे कि, क्योंकि क्रिटिकल हो जाता है कि इसके बाद कुछ सीख ही नहीं पाएंगे ना, मतलब यही क्रिटिकल पीरियड है, इस पे सिखा दिया तो सिखा दिया, अदरवाइज कुछ नहीं। तो ये टर्म चेंज की गई और इसको सेंसिटिव पीरियड में बदला गया। तो option number A is the correct option. Next देख लेते हैं, which of the following is an example of an effective school practice. एक अच्छी स्कूल प्रैक्टिस क्या होगी, मतलब स्कूल को प्रभावी बनाने के लिए आप क्या करेंगे? कांस्टेंट कंपैरेटिव इवैल्यूएशंस करेंगे, कॉर्पोरल पनिशमेंट ये तो है ही नहीं, इंडिविजुअलाइज लर्निंग करेंगे या फिर कॉम्पिटिटिव क्लासरूम्स रखेंगे, ठीक है। तो भाई कंपैरेटिव इवैल्यूएशन भी आपको नहीं करना, कांस्टेंट कंपैरेटिव लगातार तुलना नहीं करनी है हर एक बच्चे की आपस में, ठीक है। कॉर्पोरल पनिशमेंट तो होनी नहीं चाहिए। अब बात आती है कॉम्पिटिटिव क्लासरूम या इस इंडिविजुअलाइज लर्निंग, तो हमें व्यक्तिगत शिक्षण पर ध्यान देना है कि हर क्लास में हालांकि डाइवर्सिटी है, बहुत सारे बच्चे हैं, लेकिन आपका एज अ टीचर रोल होना चाहिए कि हर बच्चे की व्यक्तिगत शिक्षण पर आपकी नजर होनी चाहिए और स्कूल को हर बच्चे पर ध्यान देना है, उनके व्यक्तिगत शिक्षण पर ध्यान देना है। तो option number C is the correct option. Next देख लेते हैं, Which of the following are the secondary agents of socialization? आपको ये बताना है कि सामाजिकरण के जो द्वितीयक एजेंट हैं वो कौन होंगे। फैमिली एंड नेबरहुड होगा, मतलब परिवार और पड़ोस होगा, स्कूल या पड़ोस होगा, स्कूल या तत्काल परिवार के सदस्य होंगे, या परिवार और रिश्तेदार होंगे, ये आपको बताना है। तो देखो फैमिली जो होती है वो तो प्राइमरी है, प्राइमरी एजेंट ऑफ सोशलाइजेशन है, जहाँ पर सबसे पहले सोशलाइजेशन स्टार्ट होता है। फिर बच्चा स्कूल में एंटर करता है और जब वो स्कूल की एज का हो जाता है तो थोड़े नेबरहुड में भी इंटरेक्ट करना स्टार्ट कर देता है। दैट मीन्स कि B is the correct option, school और neighbourhood are the secondary agents of socialization. Okay, हम ये कह सकते हैं। नेक्स्ट है, according to Jean पियाजे which of the following is necessary for learning. Jean पियाजे के अनुसार जो है कौन सी चीज जो है इनमें से सबसे ज्यादा नेसेसरी होती है लर्निंग के लिए, सबसे ज्यादा उपयोगी है। तो भाई देख लो, पढ़ लो ऑप्शंस क्या क्या है। एक्टिव एक्सप्लोरेशन करेगा, ऑब्जर्व करेगा दूसरों के बिहेवियर को, इमिनेंट जस्टिस में बिलीव करेगा यानी कि आसन्न न्याय में बिलीव करेगा, या फिर टीचर के द्वारा और पेरेंट्स के द्वारा रिइंफोर्समेंट दी जाएगी। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एक्टिव लर्नर की बात करते हैं जीन पियाजे, जहां पर वो खुद अपनी नॉलेज जो है एक्सप्लोर करता है और कंस्ट्रक्ट करता है। ओके, तो option number A is the right option. Last question is, in a progressive classroom setup the teacher facilitates learning by providing an environment that. तो देखो प्रोग्रेसिव एजुकेशन, ये क्वेश्चंस ना आपको भले ही आसान लग रहे होंगे क्योंकि आपके सामने ऑप्शंस कुछ ऐसे हैं, लेकिन आपसे आपको थोड़ी सी टर्मिनोलॉजीज की पता चल जा टर्मिनोलॉजीज पता चल जाती है इन क्वेश्चंस के थ्रू, थोड़ा सा आप रिवीजन कर लेते हैं तो ये थोड़ा बेटर हो जाता है। तो प्रोग्रेसिव क्लासरूम्स क्या होते हैं, ये बेसिकली ट्रेडिशनल जो अप्रोच थी उससे बिल्कुल अलग है। ट्रेडिशनल मतलब जो पारंपरिक शिक्षण होता था, सिर्फ जिसमें टीचर का कंट्रोल होता था, अथॉरिटेटिव होता था टीचर, उसको छोड़कर हम कुछ ऐसी प्रोग्रेसिव चीज़ों पर, प्रगतिवादी चीज़ों पर ध्यान देंगे जहाँ पर बच्चों को हर अच्छे तरीके से पढ़ाया जाएगा, चाइल्ड सेंटर्ड पेडागोजी को फॉलो किया जाएगा, उसमें डिस्कवरी, प्रॉब्लम सॉल्विंग और ये सारी चीज़ें मतलब उसमें उनको कैपेबल बनाया जाएगा इसके वो डिस्कवरी लर्निंग कर पाए, प्रॉब्लम सॉल्विंग कर पाए, रीजनिंग कर पाए। तो ये सब प्रोग्रेसिव क्लासरूम के एग्जाम्पल्स हैं। तो option number A is the correct option, है ना, प्रमोट डिस्कवरी प्रमोट करेगी प्रोग्रेसिव क्लासरूम। ठीक है, so guys this was the video for today and अब आपकी जो सीरीज है ये इसी तरह से चलेगी, मिक्स क्वेश्चंस रहेंगे, है ना, और मैं क्वेश्चंस हर एग्जाम से लूंगी, सिर्फ एक एग्जाम, क्योंकि केवीएस के तो दो या तीन एग्जाम के पेपर ही मिलते हैं, तीन या चार ही मिलते हैं। ठीक है, उसके बाद केवीएस का कोई प्रॉपर पेपर है नहीं इतने ज़्यादा, तो मतलब मेरी कोशिश ये रहेगी। और पुराने जो बहुत पुराने पेपर उनका कराने का फायदा इसलिए नहीं है क्योंकि वो बहुत आउटडेटेड हो चुके हैं, है ना, अब सिलेबस चेंज हो गया है, अब जो है आपका पैटर्न चेंज हो गया है, तो हम कोशिश करेंगे कि जो अभी ट्रेंड में क्वेश्चन चल रहे हैं ना चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी के, उनको ही लगातार हम रिवाइज करें। Okay, and thank you for watching the Zorawar classes.